सीएससी में इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट करा के मंथली बढ़िया इनकम हो जाता है वैली का। अगर आप एक सीएससी वैली है और सीएससी का इंश्योरेंस सर्विस में अगर आप काम कर रहे हैं तो आप सभी को पता ही होगा कि सीएससी का इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट कराने के लिए सबसे पहले तो आपको Rap रजिस्ट्रेशन करना होता था या फिर INS Registration करना होता था। तो जिन जिन सीएससी वैली ने Rap रजिस्ट्रेशन कर लिया है, साथ ही उसका मॉड्यूल कंप्लीट कर लिया है और एग्ज़ाम कंप्लीट कर लिया है, तो उन वैली भाइयों का तो इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट हो ही गया होगा। लेकिन आज हम बात करेंगे उन वैली भाइयों के लिए जिसने अभी तक सीएससी का इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट नहीं करवाया है। तो सीएससी में इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट कराने का पहले तो एक तरीका था कि आप Rap रजिस्ट्रेशन और INS Registration के लिए इस वेबसाइट में आते थे। इसके बाद आप अपना मॉड्यूल कंप्लीट करते थे, साथ ही एग्जाम कंप्लीट करते थे। इसके बाद आपका डिजिटल सेवा पोर्टल में इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट हो जाता था। लेकिन अभी INS Registration के लिए एक नया वेबसाइट ओपन हो चुका है, जिसके बारे में आज हम जानेंगे। इस वेबसाइट से वैली INS Registration कर सकता है, साथ ही अपना मॉड्यूल कंप्लीट कर सकता है, साथ ही यहाँ से एग्जाम भी कंप्लीट कर सकता है। साथ ही यहाँ पर इंश्योरेंस के बारे में पूरी जानकारी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंश्योरेंस का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइफ इंश्योरेंस कैसे करना है, लाइफ इंश्योरेंस रिन्यूअल कैसे करना है, मोटर कॉम्प्रहेंसिव इंश्योरेंस कैसे करना है, थर्ड पार्टी इंश्योरेंस कैसे करना है, हेल्थ इंश्योरेंस कैसे करना है, इसके बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी देखने को मिलेगा। लेकिन इस वीडियो में हम आज यही दिखाएंगे, अगर आप एक नया वैली है और अभी तक आपके डिजिटल सेवा पोर्टल पर इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट नहीं हुआ है तो आप INS Registration कैसे करेंगे इस नई वेबसाइट से। साथ ही यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद लॉगिन करके अपना मॉड्यूल कैसे कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन दिख रहा है वैली INS, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। हालांकि हमने यहाँ से रजिस्ट्रेशन पहले ही कर लिया है, आप लोग को चले दिखा दे रहे हैं। यहाँ रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, आपका सीएससी आईडी और पासवर्ड डालकर साइन इन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका पूरा डिटेल्स भरना होगा। तो जैसे कि हमने पहले ही रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो ये डैशबोर्ड हमारा ओपन हो गया है। रजिस्ट्रेशन करते टाइम आपको अपना डिटेल्स भरना होगा, अपना नाम, अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, साथ ही आपका पैन कार्ड, आधार कार्ड और कम से कम 10वीं का मार्कशीट यहाँ पर लगेगा। इसके बाद आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे और आपको दो सौ रुपया पेमेंट करके सक्सेसफुली आप रजिस्ट्रेशन हो जाएंगे और आपके सामने इस प्रकार का डैशबोर्ड ओपन होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने रजिस्ट्रेशन कर लिया है, साथ ही यहाँ लॉगिन भी हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप my details पर अगर क्लिक करते हैं तो आपने जितना भी डिटेल्स दिए हैं वो आपका डिटेल्स यहाँ पर टोटल शो करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका सीएससी आईडी, आपका नेम, आपका father name, mother name, email ID, mobile number total यहाँ पर शो करेगा। इसके बाद नीचे यहाँ पर आपको मॉड्यूल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको टोटल में 16 मॉड्यूल देखने को मिलेगा। तो आपको टोटल 16 मॉड्यूल को कंप्लीट करना होगा। मॉड्यूल कंप्लीट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ लॉन्च मॉड्यूल पर क्लिक करेंगे और आपके सामने एक पीडीएफ ओपन होगी। इस पीडीएफ को आप धीरे धीरे कर कर स्क्रॉल करेंगे और पढ़ेंगे भी। इस पीडीएफ में जो भी लिखा है इसे पढ़ेंगे और कम से कम एक पीडीएफ को आधा घंटा या 40 मिनट ओपन करके रखना होगा। इसके बाद क्लोज करेंगे तो एक नंबर मॉड्यूल आपका कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि हमने ये 16 नंबर मॉड्यूल कंप्लीट कर लिया है, ये कंप्लीट हो गया है, इसीलिए ये ब्लू कलर का दिखने में नहीं आ रहा है और साथ ही में यहाँ पर क्लिक करने का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है। तो ऐसे करके आपको हर मॉड्यूल कंप्लीट करना होगा। कंप्लीट करने के बाद आपको एग्जाम भी देना होगा जो कि फाइनल एग्जाम होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन पर क्लिक करेंगे। आप जैसे ही ये मॉड्यूल कंप्लीट करेंगे इसके बाद ही आप एग्जाम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ स्टार्ट एग्जाम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ओके करेंगे तो आपके सामने ये क्वेश्चन आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन आंसर आपको यहीं पर देखने को मिल रहा था। जो पढ़े हैं मॉड्यूल जो आप कंप्लीट किए हैं, इसी मॉड्यूल में ये इस क्वेश्चन का आंसर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप जैसे पढ़ेंगे वैसे ही यहाँ पर अपना एग्जाम कंप्लीट करेंगे। सभी क्वेश्चन का आंसर में आपको टिक देना है। यहाँ पर देख लीजिए, जैसे कि सात नंबर क्वेश्चन का आंसर हमको ये लगता है, ये हम क्लिक किए। इसके बाद यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। टोटल में यहाँ आपको 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा। 20 क्वेश्चन का आंसर देने के बाद आप इस एग्जाम को कंप्लीट कर लेंगे। तो अगर आपको आईएनएस का एग्ज़ाम कंप्लीट करने का क्वेश्चन आंसर चाहिए, साथ ही आपको देखना है कि कैसे आईएनएस का एग्ज़ाम कंप्लीट करना है, तो कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आप लोगों को ज़रूरत है तो इसका वीडियो भी एक बना देंगे। इसके बाद चलिए देखते हैं, अगर आपने ये मॉड्यूल, ये एग्ज़ाम कंप्लीट कर लिया है और इसका रिजल्ट कैसे आपको देखने को मिलेगा, साथ ही इसका सर्टिफिकेट आपको कैसे देखने को मिलेगा, ये भी देख लेते हैं। तो अगर आपने एग्ज़ाम और मॉड्यूल कंप्लीट कर लिया है तो इसका रिजल्ट देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपने कितने परसेंट में पास किए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने जो एग्ज़ाम दिए हैं उसमें 60 परसेंट नंबर आया है, जो कि हमने एग्ज़ाम पास कर लिया है। इसके बाद इसका सर्टिफिकेट देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं आईएनएस का सर्टिफिकेट भी आ चुका है। इस सर्टिफिकेट को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जनरेट सर्टिफिकेट पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आप इस सर्टिफिकेट को डायरेक्ट प्रिंट भी कर सकते हैं, साथ ही डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इस छोटी सी वीडियो में बस यही एक बड़ी सी जानकारी थी। आईएनएस का नया वेबसाइट लॉन्च हो चुका है। INS registration अगर आप लोगों को करना है, नया सीएससी वैली है या फिर पुराना सीएससी वैली है जिसका भी अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पर इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट नहीं हुआ है, वो इस वेबसाइट में आकर लॉगिन करके INS registration कर सकते हैं, साथ ही अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पर इंश्योरेंस सर्विस एक्टिवेट करा सकते हैं। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे इस चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी और भी आने वाली अपडेट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।